आज हम चॉकलेट मिल्क शेक से भी जड़ा टेस्टी मिल्क शेक बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही टेस्टी यम्मी हेल्दी और इमेनरजी बूस्टिंग का काम करता है इसमें हमें पिंट खजूल लिए साथ से याठ पिष्टा एक कप दूद इलाइची दो और हमने शुगर ले लेना है शुगर पाउडर आप जगरी पाउडर का गोड़का भी यूज कर सकते हैं दोस्तों वह भी बहुत ही ज्यादा है और हमारी हल्द के लिए और यहां पे जगरी जहां पिंट खजू कट किया है कैची से लॉंग लंबे लंबे थोड़े कट करके हम डाल लिया है और दो टेवल स्पून हमने शुगर पाउडर आट किया है दोस्तों और बहुत आप अपने टेस्ट के लिए शुगर पाउडर यूज कर सकते हैं और यहां लाईची यूज की है जो कि गर्मियों में बहुत ही अच्छी होती है ठंड़क पहुचाती है और मीठी चीजों मे जादे लाईची का यूज किया जाता है खुश्बू के लिए टेस्ट के लिए और हैल्थ के लिए तीनों के लिए बहुत जादा फाइदा में दोस्तों इलाईची साथ में हमने थोड़ा सा एक नॉर्मल टेंपरेचर पे थोड़ा सा दूद एड कर लेना और इसे ग्राइ डाल सकते हैं बड़ उसकी जरुवत नहीं पड़ेगी ऐसे ही बहुत जादा टेस्टी लगता है दोस्तों सारे दूद को हमने अच्छे तरीके से मिला लिया और उपर से हमने गानेशिंग के लिए डाल दी हैं पिस्ता बदाम भी आप डाल सकते हैं भी मेरे पास बदाम नह है यहाँ पर दोस्तों और साथ में हमने यहाँ पर एड किया है थोड़ा सा हनी गानेशिंग के लिए और हेल्थ के दुरूप ही ज़्यादा फाइदे मध् होता है हनी हमारे लिए दोस्तों तो यह तुरंत एनरजी बूस्टिंग का काम करता है आपको ताकत मैं शूर सोब इस एनरजी ड्रिंक को आप एनी टाइम एनी सीजन और हर एज ग्रूप का बच्चे बूड़े सब कोई पी सकते हैं जवान और तुरंत एनरजी बूस्टिंग करता है तो वीडियो पसंद आयाओ तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब, बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलेगा दोस्तों थेंक्स फॉर वाचिंग, स्टे फिट, स्टे हल्दी, टेक केर